सो welcome guys, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं uscpa सिमुलेशंस सबसे इंपॉर्टेंट। देखिए, अगर आप uscpa बनना चाहते हैं ना, तो आपको सिमुलेशंस में मास्टरी बिल्कुल करनी ही पड़ेगी। बहुत सारे स्टूडेंट से फीडबैक लेता हूं, बहुत सारे स्टूडेंट्स जब हमारे इंस्टीट्यूट में अदर इंस्टीट्यूट से भी ज्वाइन करते हैं, उनसे भी मैं जब वो एग्जाम देकर आते हैं, बहुत सारे लोगों से कॉन्वर्सेशन करता हूं, सर एमसीक्यू तो अच्छे हो गए हमारे, बट हम सिम्स में कहीं ना कहीं क्या है, फेल हो गए। तो सिम्स में आपको किस तरीके से मास्टरी अचीव करना, इसके लिए हम एक वर्कशॉप के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। और ये जो वर्कशॉप होगी 20 आवर की वर्कशॉप, इन वर्कशॉप के आपको रिकॉर्डेड वीडियोस भी मिलेंगे जिससे आप उसको रेफरेंस पॉइंट भी रख सकते हैं। देखिए, लाइव क्लास में तो हम सिमुलेशंस करवाते ही हैं, लेकिन ये वर्कशॉप स्पेसिफिकली मैं फार सब्जेक्ट जो कि सबसे टेक्निकल है, फार और रेग रेगुलेशन, ये समझिए कि ये जो 20 आवर की वर्कशॉप है ये सेपरेट है हमारे करिकुलम से। मतलब हम आपको मेन करिकुलम में जब पढ़ाते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की ओटीबी सेशन करवाता हूं मैं, लाइव क्लास में सिमुलेशंस कराता हूं, लेकिन ये वर्कशॉप भी है अलग से जिसमें आपको uscpa के सिमुलेशंस को कैसे अचीव करना है, हम उसके बारे में भी और डिस्कस करें। तो सबसे पहले मेरा पूरा फोकस होगा कि सिमुलेशंस में जनरल एंट्री आएगी। लिख कर ले लीजिए, 100% लिख लीजिए अभी से। uscpa का फार पेपर देने जाएंगे, पहला टेस्टलेट, दूसरा टेस्टलेट, तीसरा टेस्टलेट जैसे ही ओपन करेंगे पहले नंबर का सिमुलेशन जनरल एंट्री से होगा। तो इस बात के लिए मैं आपको रेडी कर देना चाहता हूं कि uscpa के सिमुलेशंस में जनरल एंट्री आपकी 100% सही हो, चाहे फिर वो एनपीओ चैप्टर से हो, गवर्नमेंटल अकाउंटिंग से हो, बैलेंस शीट डेट के एडजस्टमेंट। तो मेरा पूरा टारगेट इस 20 आवर की वर्कशॉप में आपको स्ट्रांग बनाना जनरल एंट्रीज में। दूसरा, जब आप uscpa CPA की एग्जाम दे रहे होंगे तो छोटे सिमुलेशन नहीं, लॉन्ग सिमुलेशन, जिसको एग्जिबिट सिमुलेशन और डॉक्यूमेंट रिव्यू सिमुलेशन, इसमें कैसे अप्रोच करना है। 20 मिनट्स रूल आपको 7-8 सिमुलेशंस एग्जाम में करना है, और ये 7 सिमुलेशंस, एक सिमुलेशन को 20 मिनट्स में कैसे सॉल्व करें, उसके लिए भी मैं आपके ऊपर काम करने वाला हूं। और लास्ट, फिर मॉक टेस्ट भी लेंगे हम आपका।
और जो भी आप मिस्टेक करते हैं उन मिस्टेक्स को कैसे रेक्टिफाई करें, ये ड्यूटी मेरी बनती है। तो ये ट्वेंटी आवर की वर्कशॉप, मतलब एक दिन में तो ट्वेंटी आवर की नहीं होगी, एवरी सैटरडे संडे हमने टारगेट रखा है टू टू आवर हम आपकी वर्कशॉप कंडक्ट करेंगे जिसमें आप सिमुलेशंस में मास्टरी को अचीव कर रहे हैं, क्योंकि एग्जाम में सिमुलेशन 50% पोर्शन है। और एक बात ध्यान रखिए, हमारी इस वर्कशॉप को अटेंड कर कर आपके चांसेस हैं कि 90% आपके सिमुलेशन सही हो जाएं। और अगर आपने ये स्किल को अचीव कर लिया तो डेफिनेटली आप uscpa बनेंगे। बहुत सारे अदर इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट्स हमसे ज्वाइन करते हैं, तो अगर आप केवल हमारी इस वर्कशॉप की रिकॉर्डेड वीडियोस भी चाहते हैं कि कैसे हम uscpa के सिमुलेशन सॉल्व कराते हैं, तो उसकी फैसिलिटीज भी आप ले सकते हैं। बट ये न्यूली लॉन्च फैसिलिटी है, तो इसमें अब धीरे-धीरे वीडियोस रिकॉर्ड हो रहे हैं। जो ट्वेंटी आवर, जो इतने सालों का एक्सपीरियंस, जो स्टूडेंट के साथ में बैठ के काम करना, different review provider, Becker, Wiley, Surgent, Gleim, सबको प्रॉपर तरीके से स्टडी करके उसके नोट्स बनाकर किस तरीके से आप uscpa के इस वर्ल्ड क्लास प्रोफेशन को पास करें, उसके लिए आपको अगर सीपीए बनना है तो सिम्स जो है, सिमुलेशन, वही एक ऐसा एरिया है जिसमें बच्चे फेल हो जाते हैं। एमसीक्यू में तो सर हमने अच्छा स्कोर कर लिया, एमसीक्यू में तो 80% आ जा रहे हैं, बट सर यहां पर हम 50% के ऊपर नहीं बढ़ पा रहे हैं, तो कैसे इस 50 को मैं आपसे 90% पर लेकर जाऊं और सम टाइम कुछ सिमुलेशन में 100%, ये ड्यूटी जो है ये मेरी है। बस आपका साथ चाहिए मुझे कि आप इस पूरी वर्कशॉप में जो भी आपको बताया जाएगा, और इसमें हम पास्ट अलुमनाइज को भी शामिल करेंगे जो हमारे इंस्टीट्यूट से पास हुए, उनके फीडबैक्स, उन्होंने कैसे सॉल्व किया, उनकी क्या अप्रोच है, ये हम सारा इसमें करने जा रहे हैं। तो मैं बार-बार बोल रहा हूं, टेक वाइज डिसीजन कि सिमुलेशंस को मैं मास्टरी को अचीव किए बिना uscpa की एग्जाम देने मत जाइए, मत जाइए, पास नहीं होंगे। ऑल ऑफ सडन वहां पे सरप्राइज एलिमेंट आपको ना देखने को मिले, इसीलिए प्रिपेयर होके जाइए। वन पेपर की कॉस्ट 50,000 के ऊपर है और मेरा आपसे ये वादा, इस वर्कशॉप को अटेंड करके आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ज्यादा हाई होगा और हम पूरी कोशिश करेंगे कि आप सीपीए में फर्स्ट अटेम्प्ट में पास हो। So thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है so please like and subscribe the channel. Thank you for watching this video. Thank you.